आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे रिलायंस इंडस्ट्री स्टॉक के बारे में। एपिसोड को आगे बढ़े इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम जो कि आपके लिए बिल्कुल फ्री है को ज्वाइन कर लिया है। मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को विजिट करें, कंटेंट पसंद आए तो इसको भी सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। साथ में ही डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके साथ ही I hope कि आपने नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिया है, जिससे कि सारे अपडेट्स आप तक आते हुए दिखेंगे। इस समय देखेंगे ग्लोबल मार्केट जो है वो थोड़ा वीक है और उसके साथ ही रिलायंस काफ़ी स्ट्रांग है, जिसके कारण निफ्टी 17,400 के ऊपर सस्टेन कर रहा है। यहाँ कुछ ब्रेकिंग और बड़ी खबर इस स्टॉक में देखने को मिली है। लास्ट टाइम हमने देखा ओलेक्टेरा के साथ इसने कोलेब्रेशन करा, पार्टनरशिप करा, जहां हाइड्रोजन बस बनते हुए दिखा है। और ये देखेंगे तो मल्टीबैगर रिटर्न जो medium to long term trader हैं उसको इस स्टॉक में दिखेगा। जिस प्रकार के विजनरी स्टेप लिए गए, वो चाहे ग्रीन एनर्जी के तरफ हो या फिर हाइड्रोजन इंजन के कोलेब्रेशन का न्यूज़ देखने को मिला हो। ओवरऑल यहाँ देखेंगे तो जो एक न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है, ओलेक्ट्रिया ने partnership unveils hydrogen bus, stock jumps twenty percent। तो यहाँ देखेंगे <coughs> जो ट्रेंड रहा है पिछले सिक्स मंथ से स्टॉक अंडर परफॉर्म रहा है। पिछले अगर हिस्टोरिकल चार्ट को देखेंगे तो टेन ईयर स्टॉक जो है अंडर परफॉर्म रहा और उसके बाद स्टॉक ने टू टाइम्स तक के रिटर्न्स दिए हैं। इस समय जो ट्रेंड है वो अभी भी काफ़ी बुलिश है। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए 2300 के आसपास अगर बाइंग मिले तो इजीली बाइंग करेंगे, जहां पहला टारगेट 2500, दूसरा टारगेट 2800 और तीसरा टारगेट 3500। 3500 तक के target as per my own experience इस स्टॉक में नाइन मंथ से लेकर के 1.5 ईयर के ड्यूरेशन में इजीली देखने को मिलने वाला है।